जब से ये जीवन रचा गया, हाथी से लेके और छोटे से छोटे जीव तक, बड़े से बड़ा जीव और छोटे से छोटा जीव, चाहे वो जलचर है, चाहे वो थलचर है, चाहे वो गगनचर है, साथियों सबको अपने प्राण प्यारे हैं। इस संसार में हर कोई जीना चाहता है। एक भी जीव ऐसा नहीं है जो ना जीना चाहता हो। जो रेंगने वाले जीव हैं उनको भी अगर आप मारने की चेष्टा करते हैं तो वो भी अपनी जान बचाने का प्रयास करता है। प्यारे साथियों, ये तो जीव जगत है, इस जीव जगत की बात रही। अब मैं बात करता हूँ अपनी, आपकी। प्यारे साथियों, जब तक आपका शरीर ठीक है, जब तक आप आपके काम, ऑफिस, बिजनेस, सर्विस, यही सब है। बहुत कम लोग आध्यात्म की ओर हैं, बहुत कम लोग अपने शरीर की ओर देखते हैं। जीना सब चाहते हैं। हॉस्पिटल भरे पड़े हैं, छोटे से छोटे डॉक्टर के पास में कई कई पेशेंट होते हैं। वो सब क्या करते हैं, किस लिए? सिर्फ जीने के लिए। वो जीना चाहते हैं। उनको दिखता है कि मेरी मृत्यु ना आ जाए, इसलिए वो भागता है, इसलिए उसका शरीर सहन नहीं करता दुख को और वो डॉक्टर के पास भागता है। प्यारे साथियों, आपके पास सब कुछ है, धन भी है। मैं मानता हूँ कि बहुत लोगों के पास धन का भाव भी है, लेकिन बहुत लोगों के पास धन की पर्याप्त मात्रा भी है। क्या आप सोचते हैं, क्या आप समझते हैं वही धन आपके लिए सब कुछ है? ऐसा धन है क्या आपके पास में जो किसी दे, किसी के देने से ना दिया जाता हो, किसी से लिया ना जाता हो, किसी और को दिया ना जाता हो? हाँ साथियों, ऐसा धन है। ऐसा धन है आपके पास, विद्या का धन। साथियों, विद्या का जो धन है, ये जो अक्षर ज्ञान है मैं उसकी बात नहीं करता, जो संसारिक ज्ञान है मैं उसकी बात नहीं करता, क्योंकि मेरा तो साधु जीवन है और मुझे जो आता है मैं आपके सामने उसी का जिक्र करता हूँ। प्यारे साथियों, आपके पास में विद्या होनी चाहिए आत्म कल्याण के मार्ग की। आत्म का कल्याण, जो आत्म कल्याण का मार्ग है आपका, उसकी आपके पास में विद्या है कि नहीं है, ये महत्वपूर्ण है। मित्रों, आज मैं इसी पे चर्चा करूंगा कि आपके पास में वो विद्या कैसे आए, आपका जीवन कैसे बचे, आप रोगों से मुक्त कैसे हों, क्योंकि अगर आप रोगों से मुक्त होंगे तभी संसार में कुछ कर लेंगे। साथियों, मुझे पता है काफ़ी लोग चर्चा को पूरा नहीं सुनते, वो उनकी भावना है। क्योंकि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? एक न एक दिन तो छुरी गले पे आनी ही आनी है। लेकिन जिसके पास में विद्या होती है, जिसके पास में विद्या होती है, ज्ञान होता है, अपनी साधना का, अपनी प्रैक्टिस का, अपने अभ्यास की पूंजी होती है, उस व्यक्ति को किसी की भी परवाह नहीं होती। उसको किसी छुरी की, किसी तलवार की डर नहीं है, चिंता नहीं है। <coughs> मित्रों, मैंने बहुत सी वीडियो बनाई मूलाधार के ऊपर, सुषुम्ना के ऊपर, और भी बहुत सारी वीडियो अलग अलग विषयों पर हमने वीडियो बनाई। साथियों, मैं आपके पास जो वीडियो बनाता हूँ, जो मैं आपके सामने रखता हूँ, मैं वही रखता हूँ जिसकी मैं प्रैक्टिस करता हूँ। मैं किताबी ज्ञान नहीं बांटता, जिसकी मैं प्रैक्टिस करता हूँ मैं वही आपके सामने रखता हूँ। <coughs> मित्रों, रेचक पूरक kumbhak, सिर्फ इतना सा भेद है योग का। अगर आप कोई आसन नहीं करना चाहते, आप किसी भी कला को और नहीं सीखना चाहते, सिर्फ एक कला सीख लें, रेचक पूरक kumbhak. इस संसार में बहुत दुनिया, आज करोड़ों में शिष्य हैं लोगों के, वे करोड़ों शिष्य बस बैठ जाते हैं, बोले जी ध्यान करो ऐसे, और वो ध्यान करते रहते हैं और अपनी कल्पनाओं में उड़ारी लेते रहते हैं। खुला गगन है, खुले गगन में पक्षी की भांति उनके मन उड़ारी लेता रहता है। कोई कहता हमने लोक देख लिए, हम उस लोक तक चले गए। कोई कहता है मैंने महल देख लिए, कोई कहता है मैं गगन देख लिया, कोई कहता है मैंने ग्रह नक्षत्र देख लिए। प्यारे साथियों, सब कल्पनाओं में सपने की भांति, जैसे सपने में हम देखते हैं ना, ऐसे सपने की भांति लोग उड़ रहे हैं। साथियों, किसी को कुछ भी नहीं है। मैं जिस दिन मानूँगा कि आप सफल हो गए, आपकी कुंडलिनी जागृत होगी, आपको योग सिद्ध हो गया, आपको पवन सिद्ध होगी, आपको योग घट गया, जिस दिन आप रोगों से मुक्त हों, आपकी देह में कोई रोग ना आए, आपके देह से तेरे मेरे का सबका भान छूट जाए, मैं उस दिन समझूँगा कि हम योगी हो गए, आप योगी हो गए। साथियों, कल्पनाओं में बहना छोड़िए और मेरी जो सीधी सीधी बात है, अभ्यास करिए। इस पवन को जीतने से आपको जीतना किसका है? इनको, ईड़ा पिंगला, ईड़ा पिंगला, इनको जीतना है आपको, बस इतनी सी बात है, कोई लंबा चक्कर नहीं, सिर्फ ईड़ा और पिंगला, इन दो नाड़ियों को जीतना है, यानी कि इनके ऊपर विजय प्राप्त करनी है। वो कैसे करेंगे?
किसी योग्य गुरु को अपने आप को समर्पित कर दें, किसी योग्य गुरु के पास जाएं, उनसे दीक्षा लें, क्योंकि इस भारतवर्ष में, इस धरा पे गुरु शिष्य परंपरा है। बिना गुरु शिष्य के परंपरा के आपको कुछ नहीं मिलना, मिलेगा तो आपको नुकसान होगा। प्यारे साथियों, बिना गुरु की विद्या फलीभूत नहीं होती। बिना गुरु की विद्या से अहंकार आता है कि मेरा कोई गुरु नहीं है। भगवान राम, श्री कृष्ण, अष्टावक्र, जितने भी लोगों के नाम गिनवाइए, सारे हमारे दसों गुरु, गुरु गोविंद सिंह से लेके और गुरु नानक देव तक, सारे गुरु। कोई भी दुनिया में ऐसा मार्ग नहीं है जो बिना गुरु के आपको प्राप्त हो गया हो। साथियों, गुरु को पूजिए, गुरु को नमन करिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गुरु को आप व्यापारी बना दे। गुरु से मार्ग ले, जो गुरु जाते ही आपको मार्ग दे दे, आपको साधना दे दे, आपके मन की संतुष्टि कर दे, आपके विषय का जानकार गुरु हो, उसी गुरु के पास जाएं और उस गुरु से दीक्षा लें। दीक्षा लेने के बाद एकांत भवन में जाएं आप, जहाँ पे आपको कोई भी डिस्टर्ब ना करे, कोई मोबाइल आपके पास ना हो, मोबाइल है तो उसको स्विच ऑफ करके रख दे, बंद करके रख दे। पवन का अभ्यास करें। कैसे? इसे जिस दिन आपका अभ्यास दो मिनट, फिर ढाई मिनट, फिर तीन मिनट, फिर पाँच मिनट, और धीरे धीरे जैसे जैसे उन्नति करता जाएगा, ऐसे ऐसे आपका जो मूलाधार है इसकी शक्ति बढ़ती जाएगी और ये ऊर्ध्वगामी होगा, ऊपर की ओर गमन करेगा। शक्ति मूलाधार से प्रवेश करके ऊपर की ओर चलेगी। साथियों, बहुत लोग कहते हैं कि हमारे चक्र जागृत हो गए, हम यहाँ तक चले गए, वहाँ तक चले गए। कुछ नहीं है, सब भ्रम है। बिरले हैं वे लोग जिनके चक्र जागृत हैं, बिरले। साथियों, ऐसा वर्णन आता है शिव संहिता के अंदर कि अगर आपका kumbhak, रेचक, पूरक, kumbhak, श्वास को लेना पूरक, श्वास को रोकना kumbhak और श्वास को छोड़ देना रेचक, ये क्रिया चार, सोलह और आठ, यानी चार सेकंड में आपने श्वास को लिया, सोलह श्वास, सोलह सेकंड के लिए श्वास को रोका और आठ सेकंड में उसको छोड़ दिया। यानी कि जितनी देर में आप, अगर सीधा सीधा इसका आंकड़ा बताऊं तो जितनी देर में अगर आप श्वास ले रहे हैं उसे चार गुना ज़्यादा आप श्वास को रोकें और फिर उसे दुगने टाइम में श्वास को धीरे धीरे छोड़ दें। जिस दिन आपका श्वासों पर नियंत्रण हो गया उस दिन आपको पवन सिद्ध होने लग जाएगी। इस क्रिया में आपको बहुत सी मुद्राएं हैं जो मैं पहले भी कई बार कह चुका वीडियो में, आप और अदर वीडियो भी देखिए। आपको जब आप श्वास भर रहे हो, चाहे आपने bahya kumbhak लगाना हो या आंतरिक kumbhak लगाना हो, अगर आप अंतः kumbhak पे काम करते हैं तो आपको ज़्यादा फल होता है। साथियों, जब आप श्वास आपकी पूर्ण हो जाए और शरीर को पूरी तरह स्थिर कर दें, इसको सीधा रखें, हाथ आपके किसी भी मुद्रा में जो भी आपको पसंद आए उस मुद्रा में आप चले जाएं। और अश्विनी मुद्रा अगर आप नहीं करना चाहते तो जीवा को मोड़ के ऊपर तालू में लगाएं। जीभ को मोड़ के ऊपर तालू में लगाएं, यानी खेचरी मुद्रा में जाएं आप। साथियों, जब आप खेचरी मुद्रा में होंगे और तीनों बंद आपके लगे होंगे, क्योंकि जब आप की श्वासें पूरक होते हैं, आप पद्मासन में या सीधासन में बैठते हैं, वैसे तो मैं आपको कहूँगा कि आप इसको सीधासन में करें। सीधासन कैसे होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, मेरे बाएं पैर की एड़ी मेरे गुप्तांग के बीच में हो ऐसे, और ये मेरा अंगूठा जो है वो इसको निकाल के ऐसे इसको पकड़ के ऐसे हम खींच लेते हैं और ये इसमें बिल्कुल सीधा हो जाता है, यानी कि गुप्तांग जो है आपका बिल्कुल ऐसे दब जाए। नीचे की जो नसें हैं आप देखेंगे थोड़ी ही देर में आपको इसमें यहाँ पे अग्नि उत्पन्न होने लग जाएगी। यहाँ पे अग्नि उत्पन्न होने लग जाएगी और आप धीरे धीरे थोड़ी सी आंख खुली हो, इसको हम बोलते हैं अनमुनि मुद्रा। अनमुनि मुद्रा में थोड़ी सी आंखें आपकी खुली हों और आपका ध्यान यहाँ सहस्रार में हो, ध्यान सहस्रार हो और धीरे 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 पहले आपने 16 श्वास, इसमें 16 16 श्वास के चक्कर लेने हैं आपको। 16 श्वास आप बाएं अंग से लेंगे और फिर 16 श्वास जब आपके पूरे होते तो 16 श्वास आप फिर पहले बाएं अंग से लिया 16 श्वास और फिर दाएं अंग से आप 16 श्वास लेंगे, ऐसे। इस तरीके से 16 श्वास बाएं अंग से, 16 श्वास दाएं अंग से। जब आप दोनों को बराबर चक्कर आप रखिए, ये नहीं कि आप आम वाम अंग से ज़्यादा करें और दक्षिण अंग से कम करें, ऐसा नहीं। जब आप इस आसन में होंगे या पद्मासन में होंगे और आप पवन का अभ्यास करेंगे, आपको पहले स्वेद आएगा, पसीना आएगा बहुत ज़्यादा। और पसीना जब ये आए, अगर आपने वो पसीना बहने दिया और उस पसीने को पोंछ लिया, साथियों मैं बहुत महत्वपूर्ण क्रिया बता रहा हूँ, अगर आप उस पसीने को पोंछ लेते हैं कपड़े से या वो बह जाता है, तो साथियों आपके शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस आएगी। शरीर के अंदर अगर पसीना बहता है तो बहुत वीकनेस आएगी। आपने क्या करना है, उस सारे पसीने को, जितना भी पसीना आपके अंदर आए उसको सारे को ऐसे मर्दन करना है, ऐसे शरीर के ऊपर उसको मलना है, ऐसे पूरे को मलते रहिए। पूरा शरीर का पसीना शरीर के अंदर ही मलना है आपको, शरीर से बाहर नहीं जाने देना।
अगर आपका पसीना शरीर से बाहर जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा हानि होगी और धातु कम हो जाएगी आपकी, बहुत ज़्यादा वीकनेस होगी और साधना आप पूरी तरह से कर नहीं पाओगे। साथियों, बहुत लोग कहते हैं जी अभी तो हम जवान हैं, साधना बाद में करेंगे। भाई बाद में साधना नहीं होती। मैं ये नहीं कहता आप अपने काम धंधे छोड़ दें, काम करें, लेकिन कम से कम जितना भी आप एक घंटा, दो घंटे, आधा घंटा जितना भी कर सकते हैं, शाम सवेरे ज़रूर करिए। जो साधक हैं, जो इस साधना मार्ग पर चल रहे हैं, जिनके पास समय है, वो चार बार साधना करें। सवेरे, दोपहर को, शाम को और मध्यरात्रि, चार बार वो साधना करें। अगर आपको इस संसार के अंदर पवन को जीतना है, कुछ बनना है, कुछ पाना है, आत्म कल्याण के मार्ग पे अग्रसर होना है, इस जीव जगत से बार बार का सारा आवागमन खत्म करना है, तो आपको दिन में चार बार साधना में जाना चाहिए। कुछ नहीं करना, सिर्फ पवन का अभ्यास। साथियों, पवन को जीतना है। पवन का अंत श्वासों का अंत नहीं है, पवन का अंत मृत्यु नहीं है, पवन का अंत ही जीवन है। इस पवन को जीतना है। धीरे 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 आपको अभ्यास करना है और धीरे धीरे इसको आपने पहले अगर 10 सेकंड भी रोकते हैं, 10 ही रोकिए, ज़बरदस्ती ना करिए, धीरे धीरे उसको बढ़ाइए। 10 से 20 सेकंड होगा, फिर 30 होगा, फिर 40 होगा, फिर 50 होगा, फिर 1 मिनट होगा, धीरे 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 धीरे। लेकिन ये होगा कैसे? इसके लिए आपको शोधन क्रिया, मैं इसलिए शुरू में आपको बोला कि गुरु का सानिध्य होना चाहिए। शोधन क्रिया, अगर आपकी नसें नाड़ियाँ सब स्वस्थ होंगी, निरोग होंगी और उनमें पवन जरूर ठहरेगा। अगर नसें आपकी शुद्ध नहीं है, स्वच्छ नहीं है, निरोग नहीं है, तो आप पवन के अभ्यासी नहीं हो सकते, आप प्राणायाम के अभ्यासी नहीं हो सकते। मित्रों देखिए, इस दुनिया में बहुत से लोग हैं, ये इंटरनेट का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, यहाँ पे बहुत लोग, बहुत लोग, अगर आप खोज करेंगे तो सबसे ज़्यादा लोग गाने बजाने में इंटरेस्ट लेते हैं। आप गूगल पे भी अगर आप देखोगे तो अधिकतर लोग आपको सॉन्ग सुनते हुए मिलेंगे। कोई नए सॉन्ग सुन रहा है, कोई पुराने सुन रहा है, कोई स्टोरी सुन रहा है, कोई कॉमेडी सुन रहा है। मित्रों, ये अनमोल जीवन पता नहीं कितने जन्म जन्मांतर के बाद हमें मिला और हम इसको ऐसे ही गंवा दें, ये तो ठीक नहीं है। आप मैं मानता हूँ आप बहुत समझदार हैं, बहुत आपके अंदर सहन शक्ति है, बहुत आप हर तरह से मजबूत हैं, लेकिन प्यारे साथियों, जब तक आपके अंदर ईश्वरीय विद्या नहीं होगी, आपके अभ्यास की ताकत नहीं होगी, जब तक आपके हाथ खाली है। कितने ही महल बना ले यहाँ पे, कितनी गाड़ियाँ खरीद लो, कुछ कर लो, लास्ट में सब छूट जाता है। और छूट भी जाए तो ये नहीं भाई मैं मैं ये कर रहा हूँ, लेकिन छूट के जाएंगे कहाँ, फिर भी तो इसी दलदल में आना है। भाई ये कहीं छोड़ जाना है, भाई ठीक है सबको छोड़ना है। यही लोग अधिकतर मेरे को यही बात कहते हैं, गुरुजी सबको मरना है। अरे मर के तो फिर एक बार तो क्लेश कटे, तो फिर बारह दोबारा क्यों आते हैं हम इस संसार में? भाई एक बार ही क्लेश कट जाए कट जाए, दोबारा क्यों आते हैं? वो सिर्फ बार बार ना आना। अगर आपको कोई बार बार बुलाता है, बार बार आप जा रहे हो, बार बार बुलाता है, वो भी तंग है और आप भी तंग हो। ये मानव देह परमपिता परमात्मा ने हमें मुक्त होने के लिए दी। कुछ आत्म कल्याण के मार्ग पर चल के अग्रसर हुए हम, अपने आत्म कल्याण को प्राप्त हों, उसने इसलिए दी। कोई अच्छा गुरु आपके जीवन में हो, सिर्फ महल बना लेना, ऐस ऐस करना, स्त्री संग रहना, दुनिया में यही सब कुछ नहीं है। संग करना है तो मैं फिर कहता हूँ, संग करना है तो रज का वीर से करो। अगर संग करना है तो इस रज को उठा के और मस्तक पे लेके जाओ, इस शक्ति को मूलाधार से उठा के सहस्रार में लेके जाओ। संग करना ही आपको इतना ही शौक है संग करने का, तो आप मूलाधार से उठ के सहस्रार की ओर चलो। यात्रा करनी ही है आपको तो इस संसार को छोड़कर मूलाधार से लेकर सहस्रार की यात्रा करो। अगर आपको यात्रा करनी ही है तो सूर्य और चंद्र की करो, ईड़ा पिंगला कोई मिला दो, इनको खत्म कर दो। आपको मूल के अंदर, मूलाधार के अंदर पवन को रोकने की क्षमता आ जाए, यात्रा करनी है तो उसकी करो। यात्रा करनी है तो आत्मा से परमात्मा के मार्ग की करो। अगर यात्रा करनी ही है आपको तो रोगी जीवन से निरोगी होने की करो। यही यात्रा सर्वोच्च है, इसी यात्रा में सब कुछ मिलेगा। आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, भोगना आपको है। मेरे पास में जो है, जो मैं करता हूँ, वही विद्या, वही ज्ञान जो मुझे मिला वही मैं आपको देता हूँ। आपको लगता है ये अच्छा है तो इसको धारण करें और लोगों को भी पहुँचाए, और ये लगता है कि नहीं ये कुछ नहीं है तो जैसी जिसकी भावना तैसो फल होए, जैसा आपको अच्छा लगे। लेकिन प्यारे साथियों, मैं फिर यही कहूँगा, पवन का अभ्यास ना छोड़िए, पवन का अभ्यास ना छोड़िए। जय श्री।